हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने YouTube study channel study with shipratire पर। फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक रहेगा जुलाई के फोर्थ वीक के Current Affairs, यानी कि हम जुलाई सप्ताह के फोर्थ वीक जो है उसके महत्वपूर्ण Current Affairs के क्वेश्चन देखेंगे। इससे पहले जैसे कि फ्रेंड्स हम जुलाई के फर्स्ट, सेकंड, थर्ड वीक के क्वेश्चंस कवर कर चुके हैं। आपने वो वीडियो नहीं देखे हैं तो उनकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगी, आप वहां से जाके देख लीजिएगा। ठीक है फ्रेंड्स, हम आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं जो कि है जुलाई फोर्थ वीक के Current Affairs. उससे पहले फ्रेंड्स, जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल नोटिफिकेशन प्रेस करना ना भूलें फ्रेंड्स, जिससे हम जब भी स्टडी से रिलेटेड या रिक्रूटमेंट से रिलेटेड वीडियो बनाएं वो तुरंत नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पे आपको मिल सके। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो सबसे पहला क्वेश्चन है, when will gigantic asteroid 2020 Andy make its closest approach to Earth? यानी कि एक जिजांटिक, जिजांटिक क्या होता है फ्रेंड्स, बहुत बड़ा एस्ट्रॉइड यानी उल्का पिंड जिसे कहते हैं हिंदी में। 2020 एंडी उसका नाम है। ये पृथ्वी के पास में किस दिन आएगा, है ना? तो इसका आंसर क्या है फ्रेंड्स, जुलाई 24, है ना? Option number 1, July 24। The National Aeronautics and Space Administration, NASA, NASA किसकी स्पेस एजेंसी है? यूएसए की, है ना? Has warned that a gigantic asteroid bigger than London Eye. London Eye क्या है? ये भी एक एस्ट्रॉइड है फ्रेंड जिसकी हाइट थी 443 फीट, है ना? इसकी हाइट इतनी है और इससे भी बड़ा है 2020 एंडी एस्ट्रॉइड, ठीक है, इसलिए इसे जिजांटिक बोला जा रहा है, bigger than London Eye. Towards the Earth, asteroid 2020 Andy will be coming close to Earth in a few days and it is expected to make its closest approach to the Earth on July 24. एक अनुमान लगाया गया था कि जुलाई 24 को ये पृथ्वी के करीब आएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, when will the newly elected Rajya Sabha MPs take the oath? Rajya Sabha के जो नव निर्वाचित एमपीज हैं वो शपथ कब ग्रहण करेंगे ये पूछा गया है। तो इसका आंसर होगा जुलाई 22, यानी जुलाई 22 है ना। The newly elected members of Rajya Sabha, the upper house of the parliament. Rajya Sabha को क्या कहते हैं? Upper house of the parliament को क्या कहलाता है? राज्यसभा। और राज्यसभा के हेड यानी सभापति कौन होते हैं? वाइस प्रेसिडेंट, जो कि अभी कौन है? एम वेंकैया नायडू जी। उन्होंने यहाँ पे ओथ दिलाई है जुलाई 22 को न्यूली जो इलेक्टेड राज्यसभा एमपीज हैं उनको चैम्बर ऑफ द हाउस, लेकिन कहाँ पे? How chamber of the house, जो अपर हाउस का चैम्बर है वहाँ पे during inter session for the first time, ऐसा पहली बार हुआ है कि इस तरीके से शपथ दिलाई गई है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
Which state government has announced financial assistance for the kin of Anganwadi ASHA workers who succumb to COVID in line of duty? ठीक है, यानी कोविड नाइन्टीन के चलते फ्रेंड्स आंगनवाड़ी के जो आशा वर्कर्स हैं वो कोविड नाइन्टीन चलने के दौरान भी अपनी ड्यूटी बखूबी निभा रहे हैं। तो कौन सी ऐसी स्टेट गवर्नमेंट है, यानी कौन सी राज्य सरकार है जिसने फाइनेंशियल यानी कि वित्तीय तौर पर उनकी मदद करने की घोषणा की है? तो इसका आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? उड़ीसा, है ना, ऑप्शन नंबर सी उड़ीसा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। और उड़ीसा के सीएम कौन है? नवीन पटनायक। ठीक है, चलिए next question. Which nation has recorded the largest reduction in multidimensional poverty as per the latest UN report? हाल ही में यूएन रिपोर्ट जो जारी करी गई है उसमें कौन सा देश ऐसा है जिसकी multi dimensional poverty, multi dimensional poverty क्या होती है फ्रेंड्स? जहाँ पे पावर्टी के कुछ क्राइटेरिया होते हैं जैसे कि एजुकेशन, स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग, है ना, ये सारे फाइनेंशियल स्थिति वगैरह, ये सारे आते हैं मल्टी डायमेंशनल पावर्टी के अंतर्गत। तो मल्टी डायमेंशनल पावर्टी में बहुत अधिक मात्रा में रिडक्शन देखा गया है एक पर्टिकुलर देश में, तो वो कौन सा देश है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड्स? ऑप्शन नंबर डी, यानी कि India. India witnessed almost 273 million people move out of multidimensional poverty between two, 2005 to 2006 and 2015 to 2016 as per UN report on Global Multidimensional Poverty Index. The report noted that the India recorded the largest reduction in the number of people living in this category. यानी मल्टीडायमेंशनल पॉवर्टी के अंतर्गत जो लोग बाग आते हैं वो उनकी संख्या बहुत तेज़ी से कम हो चुकी है, वो इस लेवल से बाहर निकल चुके हैं अधिकतर लोग। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which among the following countries COVID vaccine could offer double protection against the virus if successful? एक देश ऐसा है जो कि ये दावा कर रहा है कि जो कोविड वैक्सीन कोविड वैक्सीन का ट्रायल कर रहा है, अगर वो सक्सेसफुल हो गया तो वो डबल प्रोटेक्शन ऑफर करता है वायरस से लड़ने के लिए। ठीक है, यानी वायरस ख़त्म करने में। तो वो कौन सा है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड्स? यूके, यूनाइटेड किंगडम, है ना। In a major breakthrough the UK COVID nineteen trial have shown that the Oxford vaccine could offer double protection against COVID-19. The researcher at the University of Oxford in the UK discovered during human trial that their vaccine could trigger an immune response that will provide a double defense against coronavirus. ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
The United Nation has designated Noor Wali Mehsud as a global terrorist. He is the chief of which terror group? United Nation ने नूर वली महसूद जो कि एक टेररिस्ट है उन्हें वैश्विक आतंकवादी घोषित किया गया है। तो वो किस आतंकवादी ग्रुप को बिलोंग करते हैं या किस आतंकवादी ग्रुप के चीफ हैं? तो इसका आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? तहरीक ए तालिबान पाकिस्तान, यानी कि option number D. The United Nation on July 16, 2020 designated Pakistan-based terror group Tehreek-e-Taliban Pakistan leader Mufti Noor Wali Mehsud, है ना, Mufti Noor Wali Mehsud as a global terrorist. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। India signed an agreement to expand collaboration with which nation on July 15? India ने एक एग्रीमेंट पे साइन किया है जो एक्सपांड करता है कोलैबोरेशन यानी कि साझेदारी एक देश के साथ में, तो वो कौन सा है? इजराइल, है ना। और किस लिए करा है ये भी देख लेते हैं। India and Israel signed an agreement on July 15 to expand collaboration in dealing with cyber threat, है ना। जो साइबर क्राइम्स होते हैं ना उनको लेके, क्यों? क्योंकि जैसे कि कोविड नाइन्टीन के चलते बहुत सारी चीज़ें डिजिटाइजेशन हो रही है ना, ऑनलाइन हो रही है, वर्चुअल हो रही है, तो इस वर्चुअलिटी वर्ल्ड को बढ़ता हुआ देख के साइबर क्राइम भी बढ़ेंगे, तो उसी को लेके इंडिया और इसराइल ने एक एग्रीमेंट साइन किया है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है when is Nelson Mandela International Day observed, यानी कि अंतर्राष्ट्रीय नेल्सन मंडेला दिवस कब मनाया जाता है, है ना, कब आता है? तो इसका आंसर क्या होगा friends? July eighteenth, option number B. Nelson Mandela International Day is observed every year on July 18, 2020 on the occasion of the birth anniversary of South African anti apartheid revolutionary. ठीक है, एंटी अपार्थीड रिवॉल्यूशनरी क्या होता है फ्रेंड्स? रंग भेद विरोधी क्रांतिकारी जो होते हैं वो नेल्सन मंडेला जी ने साउथ अफ्रीका में रंग विरोधी आंदोलन के हेड थे वो, इसका विरोध किया था रंग भेद का। तो ये नेल्सन मंडेला जी साउथ अफ्रीका के पहले अश्वेत प्रेसिडेंट भी बने थे, है ना, पहले अश्वेत राष्ट्रपति भी बने थे, कहाँ के? दक्षिण अफ्रीका के। ठीक है, तो ये भी ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स। और इनकी बर्थ एनिवर्सरी यानी जुलाई एटीन्थ को इंटरनेशनल नेल्सन मंडेला डे मनाया जाता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Indian Institute of Technology Madras IITM startup Modulus Housing has developed a portable hospital unit called, यानी कि आईआईटी मद्रास जो है उन्होंने एक स्टार्टअप जिसका नाम है मॉड्यूलस हाउसिंग, इसके थ्रू क्या डेवलप किया है? एक पोर्टेबल हॉस्पिटल यूनिट डेवलप की है। और पोर्टेबल हॉस्पिटल यूनिट क्या होती है फ्रेंड्स? ऐसी यूनिट यानी कि जिसे इमरजेंसी वार्ड वगैरह या जैसे जितनी भी मेडिकल फैसिलिटी होती है वो एक जगह से दूसरी जगह सेटअप करा जा सके। एक एग्जाम्पल लें टेंट के जैसा, जैसे एक टेंट होता है ना, उसे कहीं पे भी अपन लगा सकते हैं, वैसे ही ये पोर्टेबल हॉस्पिटल यूनिट कहलाता है, जिसे कहीं पे भी स्टैब्लिश किया जा सके। तो ये आईआईटी मद्रास ने डेवलप किया है किस स्टार्टअप के थ्रू? मॉड्यूलस हाउसिंग के थ्रू। तो इस यूनिट का नाम क्या है ये बताना है। तो इसका आंसर क्या होगा? Medicap, option number C Medicap, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Who among the following becomes the new chairman of HCL Technology? HCL Technology के नए चेयरमैन किन्हें बनाया गया है? तो इसका आंसर होगा option number C Roshni Nadar Malhotra. ठीक है, रोशनी नडार मल्होत्रा, और ये कौन है? ये HCL founder Shiv Nadar की डॉटर हैं। ठीक है, India's wealthiest woman Roshni Nadar Malhotra become the new chairman of Noida based IT company HCL Technology. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who among the following Bollywood actors recently chosen as the ambassador of the Toronto International Film Festival T I double F twenty twenty, है ना? यानी कि कौन सी बॉलीवुड अभिनेत्री है जिन्हें हाल ही में टोरंटो इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल का एम्बेसडर बनाया गया है? तो इसका आंसर क्या होगा? Option number B Priyanka Chopra Jonas, है ना। प्रियंका चोपड़ा जोनस को एम्बेसडर बनाया गया है टोरंटो इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल का। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Name the state who recently decided to convert waste generated in the state to electricity under an initiative titled Waste to Energy. एक टाइटल है वेस्ट टू एनर्जी, इन इसके अंतर्गत क्या किया गया है, जितने भी वेस्ट जनरेटेड होता है, है ना, उसे इलेक्ट्रिसिटी यानी विद्युत में कन्वर्ट करने का एक इनिशिएटिव लिया गया है किस सरकार के द्वारा? तो इसका आंसर क्या होगा? उत्तराखंड। उत्तराखंड ने ये इनिशिएटिव लिया है कि जो भी वेस्ट निकलता है उससे इलेक्ट्रिसिटी जनरेट की जाए। अब इसी के साथ में इम्पोर्टेंट क्या है कि उत्तराखंड के सीएम कौन है? त्रिवेंद्र सिंह रावत। और गवर्नर कौन है? बेबी रानी मौर्य। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Who among the following has been reappointed as the MD and CEO of the Federal Bank? MD और सीईओ फेडरल बैंक के किन्हें बनाया गया है, वापस से रीअपॉइंट हुए हैं? तो इसका आंसर क्या होगा? Option number D Shyam Srinivasan. Shyam Srinivasan को वापस से रीअपॉइंट किया गया है किस पोजीशन पे? एमडी और CEO of Federal Bank. Reserve Bank of India has approved the appointment of Shyam Srinivasan as the Managing Director and Chief Executive Officer of the Kerala-based private sector. Federal Bank कहाँ की? केरला बेस्ड प्राइवेट सेक्टर है, है ना। कब तक के लिए बनाया गया इन्हें? बाईस सितंबर 2021 तक के लिए। और फेडरल बैंक का हेडक्वार्टर कहाँ है? अलुवा, कोची, केरला। अलुवा क्या है? एक म्यूनिसिपैलिटी है कहाँ की?
कोची सिटी की municipality and northern suburb of the city Kochi, यानी कोची की म्यूनसिपलिटी है अलुवा और कोची किस राज्य में आता है? केरला में। इसलिए फेडरल बैंक का हेडक्वार्टर कहाँ है? अलुवा, कोची, केरला। यानी ऑप्शन में आपको पूरा पूछा जाए तो पूरा आएगा, अगर अलुवा, कोची, केरला तीनों में से भी अगर कुछ दिया जाए तो वह आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है professor C S Seshadri, who passed away recently, was one of the India's most eminent leader in which field? यानी कि हाल ही में प्रोफेसर सी एस शेषाद्री इनका निधन हो चुका है, तो ये किस फील्ड के बिलोंग करते थे? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Mathematics. Option number A. One of the eminent Indian mathematician of the post-independence era, Professor C S Seshadri has passed away. He was 88. Professor Seshadri is known for his work in algebraic geometry. है ना, इनका योगदान सबसे ज़्यादा किस में रहा था? एल्जेब्रिक ज्योमेट्री में। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Indian Railway is set to connect all the capital of the northern eastern state of India to the rail network by which year? Indian Railway ने हाल ही में ये डिसाइड किया है कि नॉर्थर्न ईस्टर्न स्टेट जो है उनको रेल यानी कि रेलवे ट्रेन जो कनेक्टिविटी रहती है एक स्टेट से दूसरे स्टेट की, वो कनेक्टिविटी कंप्लीट करने का टारगेट कौन से साल तक का रखा गया है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? 2023। The railway board chairman V K Yadav, railway board chairman कौन है? वी के यादव, विनोद कुमार यादव। इन्होंने अनाउंस किया है कि Indian Railway has set the target to connect the capital cities of all the north eastern state of India to the rail network by 2023। और अभी हाल ही के समय में सिर्फ सिक्किम ऐसा राज्य है जहाँ पे नॉर्थर्न ईस्टर्न स्टेट जितने भी हैं उसमें सिक्किम ऐसा है जिसमें कनेक्टिविटी रेल नेटवर्क अभी नहीं है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है Pakistan has signed an agreement with which country for the construction of 700 megawatt Azad Pattan hydel power project. Hydel power project कितने 700 मेगावाट का पाकिस्तान ने एग्रीमेंट साइन किया है इसके लिए किस कंट्री के साथ में? तो इसका आंसर क्या होगा? China. Option number C. Pakistan and China have signed an agreement for construction of Azad Pattan hydel power project, है ना, in Sudhoti district of Pakistan.
ऑक्यूपाइड कश्मीर पीओके में। ठीक है, अब इसमें क्या एक और इम्पोर्टेंट है कि ये किस रिवर पे है, ये हाइडल पावर प्रोजेक्ट है, ये किस रिवर पे लोकेटेड है, तो वो है झेलम। झेलम रिवर पर लोकेटेड है और ये कंप्लीट कब तक होने के अनुमान है, 2026 तक। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, para athlete Ramesh Tikaram has passed away, he was related to which game, है ना। एक एथलीट, पैरा एथलीट थे रमेश टिकरम, इनका हाल ही में निधन हो चुका है। तो ये पूछा गया है कि ये किस खेल को बिलोंग करते थे, किस खेल के प्लेयर थे, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, badminton, option number B. Ramesh Tikaram, a former star para badminton player and an Arjun award, है ना, इन्हें अर्जुन अवार्ड भी मिल चुका था, has passed away of corona virus, he was 51। Corona virus के कारण इनकी मृत्यु हुई है। Ramesh was the first para badminton player in India to be honoured with an Arjun award in the year 2002। यानी कि ये जो रमेश टिकरम जी हैं ये पहले पैरा बैडमिंटन प्लेयर हैं भारत के जिन्हें अर्जुन, अर्जुन अवार्ड से सम्मानित किया गया था 2002 में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। When will the construction of the Ram temple begin in Ayodhya? यानी कि राम मंदिर जो कि अयोध्या में स्थापित होने वाला है, कंस्ट्रक्ट होने वाला है, तो वो कब से स्टैब्लिश होगा, उसका कंस्ट्रक्शन कब से स्टार्ट होगा, ये पूछा गया है। तो इसका आंसर क्या होगा फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर डी, यानी अगस्त के फर्स्ट वीक से। अगस्त के फर्स्ट वीक से कंस्ट्रक्शन स्टार्ट होगा। Grand Ram temple in Ayodhya is scheduled to begin in the first week of August 2020। The Ram Janmabhoomi Teerth Kshetra trust, है ना, is planning to conduct Bhoomi Pujan और place worship of the construction area on either August 3 और अगस्त 5। ठीक है, तो राम मंदिर का कहाँ स्टैब्लिशमेंट हो रहा है, कंस्ट्रक्शन हो रहा है अयोध्या में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which union territory administration has approved rupees 25 lakh insurance cover for all local elected members? यानी कि कौन से ऐसे केंद्र शासित प्रदेश है जिसने ये डिसीजन लिया है कि 25 लाख का इंश्योरेंस कवर दिया जाएगा सारे ही लोकल इलेक्टेड मेंबर्स को। तो इसका आंसर क्या होगा, जम्मू कश्मीर, जे एंड के, है ना, option number A, J and K. ठीक है, चलिए इसकी डिटेल भी देख लेते हैं थोड़ी सी। The Jammu and Kashmir administration on July 18, 2020 announced a life insurance cover of rupees 25 lakh for all elected members of urban local bodies and Panchayat Raj institution. This is significant as the locality elected members in Jammu Kashmir are under constant threat from terrorist. ठीक है, टेररिस्ट के वजह से ये इंश्योरेंस कवर देने का डिसीजन किया है जम्मू कश्मीर ने। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Who became the first cricketer to violate ICC saliva ban rule? ठीक है, अब ये सलाइवा बैन रूल क्या है? अभी हाल ही में कोविड नाइन्टीन के चलते आईसीसी ने कुछ नए रूल्स बनाए थे, उसमें से एक रूल ये था कि मैच के दौरान कोई भी प्लेयर बॉल पे सलाइवा नहीं लगाएगा, यानी थूक नहीं लगाएगा। लेकिन इसका वॉयलेशन एक क्रिकेटर ने कर दिया है, तो वो कौन से क्रिकेटर हैं? तो आंसर होगा Dom Sibley, option number B, Dom Sibley. England के प्लेयर हैं ये डॉम सिबले। ये पहले क्रिकेटर बन गए हैं जिन्होंने आईसीसी सलाइवा बैन रूल को तोड़ा है during day four of England second test series against West Indies, है ना। मैनचेस्टर में जो टेस्ट सीरीज चल रही है उसमें ये रूल को उन्होंने वॉयलेट किया है। अब उन्होंने क्या हुआ, Dom Sibley accidentally applied saliva on the ball during the match, ठीक है, लेकिन उन्होंने तुरंत ही अंपायर को इन्फॉर्म कर दिया था इसके बारे में, ठीक है। चलिए, और इसमें एक और चीज़ है, इस रूल के तहत ये है कि अगर कोई सलाइवा लगाता है प्लेयर तो उन्हें उनके टीम को वार्निंग दी जाएगी, और कितनी, टू वार्निंग दी जाएगी पर इनिंग। लेकिन अगर उसके बाद भी इसका वायलेशन होता है इस रूल का, तो उसके रिजल्ट के तहत ये रहेगा कि जो अपोजिट टीम है, यानी बैटिंग साइड पे जो टीम है, उनको फाइव रन का प्रॉफिट मिल जाएगा, यानी कि पेनल्टी मिल जाएगी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which international sports federation has approved a proposal to ensure gender representation in its council? यानी कि ऐसा कौन सा इंटरनेशनल स्पोर्ट्स फेडरेशन है जिसने एक प्रपोजल अप्रूव करा है जिसके तहत ये है कि उनकी जो काउंसिल है उसमें जितने भी मेंबर्स एज अ रिप्रेजेंटेशन रहते हैं उसमें जेंडर की इक्वलिटी हो, यानी मेल फीमेल इक्वल बराबरी से हो, है ना। यानी कि ऐसा नहीं हो कि सारे मेल ही रिप्रेजेंटेटिव हो, फीमेल भी रिप्रेजेंटेटिव रहे। तो ये प्रपोजल किसने अप्रूव करा है? बी डब्ल्यू एफ, यानी badminton world federation approved the proposal to ensure geographical and gender representation on the BWF Council. The newly approved changes to the Constitution will ensure at least 30% representation of each gender on the Council. ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which nation has banned free internet service for social media? यानी कि कौन सा ऐसा देश है जिसने free internet services social media के लिए जो चल रही है उसे बंद कर दिया गया है, बैन कर दिया गया है। तो इसका आंसर क्या होगा? Bangladesh, option number C. Bangladesh Telecom Regulatory Commission has directed the telecom companies to stop free internet services to its subscriber for accessing social media. The regulatory authority stated that it gives rise to unhealthy competition between the companies. ठीक है, यानी कि किसने बैन किया है फ्री इंटरनेट सर्विसेज? बांग्लादेश ने।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। NASA has postpone the launch of James Webb Space Telescope till when? NASA ने पोस्टपोन कर दिया है काय की launching? James Webb Space Telescope की। कब तक के लिए? तो इसे पोस्टपोन किया गया है अक्टूबर 2021 तक के लिए। NASA has rescheduled the launch of James Webb Space Telescope to October 31, 2021. The launch was earlier scheduled for March 2021. पहले ये मार्च 2021 में शेड्यूल करा गया था, लेकिन अभी के स्थिति के हिसाब से इसे 31 अक्टूबर 2021 तक के लिए बढ़ा दिया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, when is the last day of the IT department's e campaign on voluntary compliance of income tax? Income tax के द्वारा एक ई कैंपेन चलाया गया था जिसका लास्ट डे कब रहा ये पूछा गया है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड्स? ऑप्शन नंबर ए यानी July thirty first. The Central Board of Direct Taxes CBDT has launched an e-campaign on volunteer compliance of income tax for the fiscal year 2018-19. The campaign will run for 11 days between July 20 to July 31st. ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which nation's parliament has begun the process of banning same sex marriage? यानी एक ही जेंडर के पर्सन मैरिज नहीं करेंगे, उस पर बैन लगाया गया है एक कंट्री के द्वारा और उसकी प्रोसेस पार्लियामेंट में स्टार्ट हो चुकी है, तो वो कौन सा देश है ऐसा करने वाला? तो इसका आंसर होगा रशिया, है ना, रूस। Russian parliament has initiated the process of banning same sex marriage. The Russian law makers had on July 14, 2020 submitted draft legislation that seeks to ban same sex marriage. यानी एक ही जेंडर के सेम लोग आपस में शादी नहीं कर सकते हैं, ऐसा बैन लगाने वाला कौन सा देश है? रशिया। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Lalji Tandon passed away on July 2020, he was the governor of which state? यानी हाल ही में 20 जुलाई 2020 को लालजी टंडन जो कि गवर्नर थे उनका निधन हो चुका है, तो वो कौन से राज्य के गवर्नर यानी कि राज्यपाल थे? तो आप ऑप्शन कौन सा करेक्ट होगा friends? Option number B, Madhya Pradesh. Madhya Pradesh governor Lalji Tandon has passed away at the age of 85, है ना। और उनकी जो स्थिति थी गंभीर थी क्योंकि वो जून से एडमिट थे हॉस्पिटल में और उनका 20 जुलाई को निधन हो चुका है। Lalji Tandon was an Indian politician who served as the twenty second governor. ये भी ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स कि वो मध्य प्रदेश के कौन से ट्वेंटी सेकेंड नंबर के गवर्नर थे और बिहार के भी गवर्नर रह चुके हैं ये, तो वो बिहार के कौन से नंबर के गवर्नर रह चुके हैं? Twenty eight. Madhya Pradesh twenty two और बिहार ट्वेंटी एट, है ना, गवर्नर कौन? लालजी टंडन जी।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Who launch the Manodarpan initiative? Manodarpan initiative किसने लॉन्च करा है? तो इसका आंसर क्या होगा? Option number B, Ramesh Pokhriyal Nishank, है ना। कौन है ये? यूनियन मिनिस्टर है, HRD human resource development minister है रमेश पोखरियाल निशांक। इन्होंने लॉन्च किया है मनोदर्पण इनिशिएटिव। इसके तहत क्या है? Psycho social support to students for their mental health, है ना। साइको सोशल सपोर्ट जो कि मेंटल स्थिति बच्चों की ठीक रहे, वेलबींग रहे, इसी के लिए ये इनिशिएटिव लॉन्च किया गया है जुलाई इक्कीस ट्वेंटी ट्वेंटी को इन न्यू दिल्ली। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Zoram mega food park has been launched in which state? यानी कि क्वेश्चन पूछा गया है जोरम मेगा फूड पार्क ये कहाँ पे इसका लॉन्च हुआ है, किस राज्य में है ना, किस राज्य में इसका स्टेब्लिशमेंट हुआ है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा friends? Mizoram, option number D, है ना, ऑप्शन नंबर डी इसका आंसर हो जाएगा किसका? जोरम मेगा फूड पार्क का, ऑप्शन नंबर डी मिजोरम। अब इसको याद करने का तरीका क्या है फ्रेंड्स, ये भी बताती हूँ। The union food processing minister Harsimrat Kaur, union minister है फूड प्रोसेसिंग की कौन? Harsimrat Kaur Badal, inaugurated Zoram mega food park in Mizoram on July 21, 2020 that will benefit around 25,000 farmers and generated around 5,000 job opportunities. Mizoram के सीएम कौन है? जोरम थंगा। तो इनका नाम क्या है? जोरम थंगा। और मेगा फूड पार्क क्या है? जोरम। तो इससे याद हो सकता है कि जोरम थंगा जो कि मिजोरम के सीएम है, उन्हीं के नाम से Zoram mega food park Mizoram में स्टैब्लिश हुआ है। और मिजोरम के गवर्नर कौन है? पी एस श्रीधरन पिल्लई, है ना। मिजोरम के गवर्नर कौन है? पी एस श्रीधरन पिल्लई। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The clinical trial of which nation vaccine will soon begin in India? यानी कि कौन से देश के वैक्सीन ट्रायल भारत में जल्द ही शुरू होगा? तो इसका आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर ए, है ना, यूके, यूनाइटेड किंगडम। जैसे कि अभी हमने थोड़ी देर पहले क्वेश्चन देखा था, यूनाइटेड किंगडम ने डबल ऑफर किया है कि अगर वैक्सीन सक्सेसफुल हो गई तो वो डबल प्रोटेक्शन प्रोवाइड करेगी, है ना। तो Oxford vaccine partner Serum Institute plans to begin clinical trial of Oxford Covid vaccine in India. The Oxford COVID vaccine trial have shown the most promising result and are much ahead of other clinical trial happening around the world. विश्व में बाकी जितने ट्रायल हो रहे हैं उससे कई गुना बेटर है ये ट्रायल, ऐसा दावा किया जा रहा है ऑक्सफोर्ड का। ठीक है, the Oxford vaccine trial will begin in India as soon as the required licence is procured. जैसे ही लाइसेंस का परमिशन मिलेगी जल्दी से जल्दी इसका ट्रायल भारत में शुरू कर दिया जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, Indian Army has acquired newly developed drones from DRDO, what are they called? DRDO ने डेवलप किए हैं इंडियन आर्मी के लिए ड्रोन, तो उनका नाम क्या रखा गया है? तो उसका नाम रखा गया है Bharat. Option number A, the Defence Research and Development Organisation यानी कि DRDO has provided its indigenously developed, indigenously क्या होता है फ्रेंड्स? घरेलू, यानी खुद ही, जैसे इंडिया का है तो इंडिया में ही डेवलप हुआ है drone named Bharat to the Indian Army. The drone will help the army carry out accurate surveillance in high altitude areas and mountains terrain, especially along the line of actual control in eastern Ladakh. Especially कहाँ पे? ईस्टर्न लद्दाख में जो हाईली स्पेस है, यानी कि हाईली जितने भी एल्टीट्यूड्स एरिया है, यानी पहाड़ी इलाके हैं, वहाँ पे इसमें निगरानी रखने के लिए ड्रोन हेल्पफुल रहेंगे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The United States has listed which Indian telecommunications company among clean telcos? United States ने लिस्ट करा है एक इंडियन टेलीकम्युनिकेशन कंपनी को काय में? क्लीन टेलीकॉक्स में। अब क्यों किया गया है, पहले तो इसका आंसर देखते हैं कि कौन सी कंपनी को करा है, रिलायंस जियो को, ऑप्शन नंबर बी। क्यों करा गया है ये देखते हैं। The United State has listed Reliance Jio among the companies that are becoming clean telcos, saying that they are rejecting doing business with companies like Huawei that are tools of the Chinese Communist Party surveillance state. यानी कि ये रिलायंस जियो क्या कर रहा है, कंपनीज के साथ में बिजनेस करने के लिए रिजेक्ट कर रहा है कुछ कंपनीज को, जैसे कि हुआई के साथ। क्यों? क्योंकि हुआई कहाँ की है, चाइनीज कंपनी है। ठीक है, तो इसलिए यूनाइटेड स्टेट ने इसको लिस्टेड किया है इस कंपनी को, किसको, रिलायंस जियो को, काय में, क्लीन टेलीकॉम्स में। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Indian naval ships conducted passage exercise on July twenty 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 with which nation Nimitz carrier strike group. ठीक है, पैसेज यानी पैसेक्स, जिसका नाम पैसेक्स भी है, ये एक पैसेज एक्सरसाइज। पैसेज का मतलब क्या होता है, आने जाने का रास्ता जिसे बोलते हैं ना, वो ही। तो इंडियन नेवल शिप ने कंडक्ट करी है पैसेज एक्सरसाइज, तो ये किस कंट्री के साथ में करी है ये पूछा गया है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, यूएस, ऑप्शन नंबर ए। फ्रेंड्स ये ध्यान रखिएगा, पैसेक्स जो एक्सरसाइज है ये हाल ही में पिछले महीने जापान के साथ भी करी थी इंडिया ने, है ना, और इससे पहले फ्रांस के साथ भी हो चुकी है, और अब ये एक्सरसाइज किसके साथ हुई है, यूएसए, है ना, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के साथ हुई है ये एक्सरसाइज। ठीक है, कहाँ पे हुई है, near the Andaman and Nicobar island, है ना, इंडियन ओशियन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ICC has postpone T twenty World Cup 2020, when will be it held now? यानी कि अब ये कब आयोजित होगा ये पूछा गया है। तो इसका आंसर क्या होगा फ्रेंड्स, ऑप्शन ए, अक्टूबर नवंबर 2021 में। ठीक है, the International Cricket Council confirmed on July 2020 that the ICC men's T twenty World Cup to be held Australia 2020 has been postponed to October November 2021। किसके कारण? कोविड नाइन्टीन के कारण। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। What is the theme of India Idea Summit 2020? India Idea Summit 2020 की थीम यानी विषय क्या रहा है? तो इसका आंसर क्या होगा? Option number A, building a better future. The 2020 theme of the India Idea Summit is building a better future. The summit is hosted by US India Business Council. किसके द्वारा होस्ट की गई थी? यूएस इंडिया बिजनेस काउंसिल के द्वारा होस्ट की गई थी। इसका थीम क्या था? बिल्डिंग अ बेटर फ्यूचर। और ये इस साल का कौन सा एडिशन था? Forty fifth anniversary of the founding of the council, है ना। यानी जो यूएस इंडिया बिजनेस काउंसिल है इसका फोर्टी फिफ्थ फाउंडेशन एनिवर्सरी थी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which state government has approved Mukhyamantri Ghar Ghar ration Yojana? मुख्यमंत्री घर घर राशन योजना ये कौन से राज्य सरकार के द्वारा में लॉन्च की गई है? तो इसका आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी, दिल्ली, है ना। दिल्ली चीफ मिनिस्टर कौन है? अरविंद केजरीवाल। इन्होंने अनाउंस किया है कि मुख्यमंत्री घर घर राशन योजना ये लॉन्च करी है। इस स्कीम के तहत क्या है, जितने भी राशन है वो घर पे ही यानी डोर स्टेप डिलीवरी होगी राशन की। ठीक है, और लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन है दिल्ली के? अनिल बैजल जी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which state has decided to reopen schools from September 5, 2020? यानी कौन से सरकार ने ये डिसाइड किया है कि स्कूलों को वापस खोला जाएगा कब से? सितंबर 5, 2020 से। तो इसका आंसर क्या होगा friends? Andhra Pradesh, option number A. Andhra Pradesh state government has plan to reopen schools from September 5, 2020। लेकिन अभी फाइनल डिसीजन जो है वो सिचुएशन के हिसाब से लिया जाएगा। अभी डिसीजन लिया गया है लेकिन उसे लागू करा जाएगा ये अभी कंफर्म नहीं है। ठीक है, और आंध्र प्रदेश के सीएम कौन है? यदुगिरी संदितनी जगमोहन रेड्डी, जिन्हें वाई एस जे रेड्डी के नाम से भी जाना जाता है। आंध्र प्रदेश के गवर्नर कौन है? विश्वभूषण हरिचंदन। ठीक है, विश्वभूषण हरिचंदन ये आंध्र प्रदेश के गवर्नर हैं। PM Modi recently praised nuclear scientists for achieving criticality at the Kakrapar Atomic Power Plant 3. The power plant is located in which state? यानी कि फ्रेंड्स एक Kakrapar atomic power plant 3 करके है जिसकी क्रिटिकलिटी को जिसका क्रिटिकलिटी सॉल्यूशन कर दिया है साइंटिस्ट के द्वारा, तो इसके लिए पीएम मोदी ने प्रेस करा है उनको। तो ये जो पावर प्लांट है ये कहाँ लोकेटेड है ये पूछा गया है। तो आपका ऑप्शन नंबर डी यानी कि गुजरात है ना, करेक्ट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है which country recently launched its first ever military satellite यानी कि कौन सा देश ऐसा है जिसने हाल ही में अपनी पहली मिलिट्री सैटेलाइट लॉन्च की है? तो इसका आंसर क्या होगा friends? Option number D, South Korea. South Korea launch its first ever military communication satellite on July 2020 20. The satellite was launched by private operator. किसके द्वारा लॉन्च की गई है? स्पेस एक्स प्राइवेट ऑपरेटर के द्वारा। The military satellite NSS second, जिसका नाम क्या है? एनएसएस सेकेंड नाम है इस मिलिट्री सैटेलाइट का। Enhancing the nation's ability to defend itself against nuclear armed North Korea. ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, an earthquake with magnitude of 7.8 hit the coast of which nation on July 2020, 2020, है ना, यानी कि जुलाई 22, 2020 को कौन सा ऐसा अर्थक्वेक किस देश में अर्थक्वेक आया था, ठीक है, जिसका मैग्नीट्यूड क्या था 7.8। तो इसका आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी अलास्का। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी अलास्का इसका करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, और ये कंफर्म किसके द्वारा किया गया था? नेशनल ओशियन एटमॉस्फेरिक एडमिनिस्ट्रेशन के द्वारा। लेकिन क्या वार्निंग जारी की थी कि सुनामी की वार्निंग जारी की गई थी, लेकिन उसके बाद में इसे कैंसिल कर दिया गया। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। Which state's first plasma bank mission COP was launched on July 21? ठीक है, यानी कि कौन सा ऐसा पहला प्लाज्मा बैंक मिशन कॉप कौन से सरकार द्वारा लॉन्च किया जाएगा? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा friends? Karnataka. Option number A, Karnataka deputy CM. Deputy CM कौन है कर्नाटक के? सीएन अश्वत्थ नारायण ये हैं। इन्होंने जुलाई 21 को इनॉग्रेट किया है state maiden plasma bank at H C G hospital Bengaluru as a part of mission COPE. ठीक है, यानी कोविड प्लाज्मा एंडिवियोर। कोप का फुल फॉर्म क्या है? कोविड प्लाज्मा एंडिवियोर। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which nation will be hosting the 2020 edition of the Indian Premier League? यानी आईपीएल के 2020 का जो सेशन है, एडिशन है, वो कौन सा देश होस्ट करेगा ये पूछा गया है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? यूएई। ठीक है, the 2020 edition of the Indian Premier League IPL will be held in the UAE. This was confirmed by the IPL governing council chairman Brijesh Patel. है ना, कौन है आईपीएल के chairman? IPL governing council chairman Brijesh Patel. ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has won the Gulbenkian prize for humanity? ठीक है, गुलबेंकियान प्राइज ये किसके द्वारा जीता गया है, इसके विनर कौन रहे हैं? तो इसका आंसर क्या होगा? ग्रेटा थनबर्ग।
Greta Thunberg, a 17-year-old environment activist from Sweden. Greta Thunberg कहाँ की है? स्वीडन की है। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Was named the winner of the first Gulbenkian Prize for Humanity. She is the founder of School Strike for Climate and is known as one of the most influential environmental activists. ठीक है, ग्रेटा थनबर्ग ये इंपॉर्टेंट नाम है और ये किस देश को बिलोंग करती है? स्वीडन को। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। और हाल ही में इन्होंने कौन सा प्राइज जीता है? गुलबेंकियान। ठीक है, चलिए next question. July twenty third is the birth anniversary of which two renowned Indian freedom fighters? यानी कि कौन से ऐसे भारतीय स्वतंत्रता सेनानी हैं जिनके ट्वेंटी थर्ड को बर्थ एनिवर्सरी मनाई जाती है? कब? जुलाई ट्वेंटी थर्ड को। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट होगा इसमें? ऑप्शन नंबर ए है ना, चंद्रशेखर आज़ाद जी और बाल गंगाधर तिलक। यानी 43 का option number A Chandrashekhar Azad ji और बाल गंगाधर तिलक जी की ट्वेंटी थर्ड जुलाई को बर्थ एनिवर्सरी आती है जो कि मनाई जाती है। अब बर्थ एनिवर्सरी आती है freedom fighter of India Bal Gangadhar Tilak and Chandrashekhar Azad. Lokmanya Bal Gangadhar Tilak, ठीक है, बाल गंगाधर तिलक का पूरा नाम क्या है? लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक। इन्होंने एक फेमस नारा दिया था, फेमस लाइन दी थी, कौन सी? Swaraj is my birth right and I shall have it. ये इनके द्वारा दिया गया है कि स्लोगन था कि स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और इसे मैं पाकर रहूंगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। PM Narendra Modi laid the foundation stone on which state's water supply project on July 23? July 23 को पीएम नरेंद्र मोदी जी के द्वारा नींव रखी गई है कहाँ की? वाटर सप्लाई प्रोजेक्ट की। तो ये किस राज्य में रखी गई है ये पूछा गया है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा friends? Manipur, option number B. PM Narendra Modi on July 23, 2020 laid the foundation stone for Manipur water supply project through video conferencing. Video conferencing के थ्रू नींव रखी गई है, है ना, फाउंडेशन स्टोन रखा गया है। The project aims to ensure fresh water household tap connection in at least 1185 habitations with one lakh forty two thousand seven forty nine households. ठीक है, अब इसमें इंपॉर्टेंट यही है कि कहाँ पे वाटर सप्लाई प्रोजेक्ट की नींव रखी गई है नरेंद्र मोदी जी के द्वारा, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? मणिपुर। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the name of China's ambitious Mars rover mission? China का जो मार्स रोवर मिशन है उसका नाम क्या है ये पूछा गया है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? टाइनवेन वन, यानी कि option number B. China launch its first ambitious Mars rover mission Tianwen 1 on July 23, 2020 aboard Long March 5 rocket From Hainan island, ठीक है, वेनचेंग सैटेलाइट लॉन्च सेंटर, ये उस सेंटर का नाम है जो कि कहाँ पे स्थित है, हैनन आइलैंड, जहाँ से मार्स रोवर मिशन की लॉन्चिंग हुई है। Tianwen one includes a Mars orbiter, a lander and a rover. अब ताइवान वन जो है, जो मार्स रोवर मिशन है, इसका नाम जो ताइवान वन है, इसमें इंक्लूड क्या क्या है, मार्स ऑर्बिटर है, लैंडर है और एक रोवर है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। I A F is planning to procure Hammer missiles from which nation? I F यानी इंडियन एयर फोर्स, ये प्लानिंग कर रही है हैमर मिसाइल्स को प्रोक्योर करने के लिए किस देश के द्वारा, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी, यानी कि फ्रांस, है ना, 46 का डी फ्रांस। अब इसमें इंपॉर्टेंट एक और चीज़ क्या है कि चीफ ऑफ एयर स्टाफ कौन है, राकेश कुमार सिंह भदौरिया, ये चीफ ऑफ एयर स्टाफ है। और ये कौन से नंबर के, ट्वेंटी सिक्स्थ चीफ हैं इंडियन एयर फोर्स के, ठीक है। ये भी ध्यान रखिएगा क्योंकि पेपर में पूछते हैं कि कौन से नंबर के चीफ बनाए गए हैं, तो ये ट्वेंटी सिक्स्थ नंबर के बनाए गए हैं, कौन, राकेश कुमार सिंह भदौरिया, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which e-commerce company has acquired Walmart Inc.'s best price wholesale stores in India? यानी कि कौन सी ई कॉमर्स कंपनी है जिसने एक्वायर किया है Walmart Inc best price wholesale stores को भारत में, ठीक है। तो आपका ऑप्शन कौन सा करेक्ट होगा इसमें, Flipkart, option number C. Flipkart announced July 23, 2020 that it has acquired parent company Walmart Inc.'s local best price wholesale cash and carry business. This will strengthen the e-commerce firm's wholesale offering to compete better with Amazon. ठीक है, अमेजन से कॉम्पीट कर पाए फ्लिपकार्ट, इसके लिए ऐसा किया गया है फ्लिपकार्ट ने। और वॉलमार्ट का जो ये है best price wholesale cash and carry stores India में कब से चल रहा है, 2009 से, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which among the following e-commerce company has begun offering auto insurance in India? इनमें से कौन सी ऐसी ई कॉमर्स कंपनी है जिसने ऑटो इंश्योरेंस ऑफरिंग को चालू कर दिया है, है ना। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, अमेजन। अब इसकी डिटेल देख लेते हैं। Amazon dot com Inc's India unit announced on July 23, 2020 that it will begin offering auto insurance, making India the e-commerce giant first market for the service. ठीक है, ये सर्विस प्रोवाइड करने वाली पहली giant first market e commerce company कौन सी है, अमेजन। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which state या Union Territory Environment Department has decided to introduce ambulance for treatment of sick tree? यानी कि जो बीमार पेड़ हैं, है ना, जो खराब हो रहे हैं या कुछ बीमार हो रहे हैं, ठीक है, उनका ट्रीटमेंट के लिए एम्बुलेंस चालू करी जाए, ऐसा कौन, किसने डिसाइड किया है, किस, किस स्टेट की या यूनियन टेरिटरी की एनवायरनमेंट डिपार्टमेंट, डिपार्टमेंट यानी कि वन विभाग ने ये डिसाइड किया है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा friends? Option number A, Chandigarh. Chandigarh environment department has decided to ambulances for treatment of sick trees in the union territory. The emergency service will include treatment of trees affected by termites and other insect. ठीक है, जो इंसेक्ट और टर्मिटीज के कारण अफेक्टेड रहते हैं ट्रीज, उनका ट्रीटमेंट किया जाएगा। तो चंडीगढ़ के लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन है? श्री वीपी सिंह बदनौर। ठीक है, वीपी सिंह बदनौर ये कहाँ के गवर्नर हैं? चंडीगढ़ के। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। India will work together with which nation to develop 30 second COVID nineteen test? यानी कि 30 सेकेंड में ही कोविड नाइन्टीन का टेस्ट हो सके ऐसा डेवलप कर रही है इंडिया किस नेशन के साथ में? तो इसका आंसर क्या होगा? Israel. Option number C. India and Israel have decided to work together to develop a set of COVID nineteen test that will bring the entire testing process down to 30 seconds. It will also be widely available and will help the open economies. ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has been appointed as the honorary advisor to steering committee for BRICS Chamber of Commerce? BRICS Chamber of Commerce के ऑनरी एडवाइजरी के लिए किसे अपॉइंट किया गया है? तो इसका आंसर क्या होगा? Sahil Seth. Option number C, Sahil Seth has been appointed as the honorary advisor to the steering committee of the BRICS Chamber of Commerce CCI Young Leaders for the period of 2020 to 2023 के लिए। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। When is IPL 2020 edition scheduled to begin? IPL 2020 जैसे कि हमने अभी देखा था कि होस्ट कौन कर रहा है, यूएई, और ये शुरू कब से होगा ये पूछा गया है, तो इसका आंसर क्या होगा? सितंबर 19, है ना, सितंबर 19 2020। ठीक है, सितंबर 19 2020। The much awaited Indian Premier League has been rescheduled for September 19 2020 in UAE. ठीक है, the final will be held on November 8 2020. This was confirmed by IPL chairman Brijesh Patel. ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है, which nation has banned over 100 text book for containing objectionable content? यानी कि ऐसा कौन सा देश है जिसने 100 से भी ज़्यादा किताबों यानी कि जो टेक्स्ट बुक है उस पर बैन कर दिया है। क्यों? क्योंकि उसमें ऑब्जेक्शनेबल कंटेंट है। तो ऐसा करने वाला कौन सा देश है? Pakistan. Option number A, Pakistan Punjab government has banned over 100 text book for having blasphemous and objectionable content such as not showing Pakistan occupied Kashmir POK के बारे में, यानी कि वो एक पार्ट है पाकिस्तान कंट्री का, ऐसा नहीं बताया गया है। कुछ बुक्स में करेक्ट डेट प्रिंट नहीं की गई है। किसकी? Birth of Pakistan founder Mohammad Ali Jinnah ji की बर्थ डेट ही करेक्ट प्रिंट नहीं हुई है। नेशनल पोएट अल्लामा मोहम्मद इकबाल, इनकी भी date of birth correct print नहीं हुई है। तो ऐसे कुछ कुछ ऑब्जेक्शनेबल कंटेंट है जिसके कारण पाकिस्तान पंजाब गवर्नमेंट ने सौ से भी ज़्यादा टेक्स्ट बुक पे बैन कर दिया है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which state has announced a two-year jail term, rupees 1 lakh fine for not wearing mask and violation of COVID-19 protocol? यानी कि कौन सी राज्य सरकार ऐसी है जिसने दो साल की जेल और एक लाख का जुर्माना रखा है अगर मास्क नहीं पहना या कोविड नाइन्टीन के प्रोटोकॉल को वायोलेट किया, यानी रूल को तोड़ा, तो ऐसा करने वाला कौन है? झारखंड। फ्रेंड, झारखंड में एक लाख रुपए फाइन, यानी कि अगर आपने मास्क नहीं पहना है तो सीधे एक लाख रुपए का फाइन है और साथ ही दो साल की जेल भी है। ठीक है, तो ऐसा करने वाला कौन है? Jharkhand. Jharkhand state cabinet on July 2020 approve the Jharkhand contagious disease ordinance 2020 under which violation of COVID-19 protocol such as not wearing mask will invite jail term up to two years and fine up to one lakh. ठीक है, दो साल की जेल और एक लाख का जुर्माना। झारखंड के सीएम कौन है? हेमंत सोरेन। और झारखंड के गवर्नर कौन है? द्रौपदी मुर्मू। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the United State has order closure of which nation's consulate general in Houston. यानी कि यूएस ने एक ऑर्डर जारी किया है जिसमें नेशन जो कॉन्सुलेट होते हैं यानी दूतावास, ठीक है, उनके लिए एक ऑर्डर जारी किया है, तो वो किस देश से बिलोंग करते हैं, किस देश के लिए किया है? तो option number C China. China के लिए ऐसा किया है। The United States has order closure of the Chinese consulate general in Houston, यानी कि जो दूतावास होते हैं ना उनका, उनको मना करा गया है, यानी क्लोजर भी ये कह सकते हैं कि हटाने के लिए, ठीक है, हटाने के लिए कहा गया है। किसने? यूएस ने। कहाँ के दूतावास को? चाइना के। ठीक है, US congressman allege that the consulate was the epicentre of China's espionage in terms of stealing the biomedical research. ठीक है, बायोमेडिकल रिसर्च जो है उसकी चोरी की जा रही है, ऐसा कह के यहाँ पे यूएस ने यह कहा है कि कॉन्सुलेट जनरल इन हाउस्टन को क्लोजर किया जाए चाइना के, ठीक है, चाइना के दूतावास को मना किया जाए या हटाया जाए। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। After UAE China which nation will launch a Mars probe later this month. यानी कि यूएई और चाइना के बाद अब कौन सा ऐसा देश है जिसने इस मंथ में बाद में अपना मार्स प्रोब लॉन्च करेगा? तो इसका आंसर क्या होगा friends? US. The United States is planning to launch its Mars rover next week, becoming the third nation to launch a space probe to Mars in July after the UAE and China. NASA will be launching its Mars Perseverance rover next वीक, ठीक है, परसिवियरेंस रोवर नेक्स्ट वीक, ठीक है, कहाँ का? नासा यानी कि यूएस का। All three missions are planning to reach Mars orbit by February 2021 तक, ठीक है, 2021 तक पहुंचने के चांसेस हैं इसके। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। Which nation has imposed restrictions on public procurement from countries that it shares land border with? यानी कि कौन सा देश ऐसा है जिसने रेस्ट्रिक्शन लगा दिया है पब्लिक प्रोक्योरमेंट। पब्लिक प्रोक्योरमेंट क्या होती है? जो सरकार सामान या कोई भी चीज़ खरीदती है दूसरी कंट्रीज से, और इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग क्या जो लैंड बॉर्डर शेयर कर रही है उससे रेस्ट्रिक्शन कर दिया गया है, तो ऐसा करने वाला कौन है? Option number D, India. Bharat ने क्या किया है? The Indian government on July 23, 2020 amended the General Financial Rule 2017 to impose restrictions on public procurement from countries that share a land border with India on national security ground. यानी कि भारत से जितनी भूमि शेयर करती है बॉर्डर, यानी कि भूमि बॉर्डर यानी भूमि सीमा जितनी लगती है भारत के साथ जिन जिन देशों की, उनको रेस्ट्रिक्ट कर दिया गया है भारत ने उनसे सामान लेने के लिए, ठीक है। तो ये भी ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स ये थे हमारे जुलाई तो फ्रेंड्स ये थे हमारे July 4th वीक के महत्वपूर्ण Current Affairs. आपने आखिरी तक वीडियो देखा उसके लिए थैंक यू। आपको वीडियो पसंद आया है तो इसे ज़रूर लाइक कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा ताकि उन्हें भी ये Current Affairs के बारे में पता चल सके, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, ठीक है। और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा। और कमेंट बॉक्स में आप फ्रेंड सजेशन भी दे सकते हैं कि अगर आप चाहते हैं हम किसी वीडियो बनाएं किसी टॉपिक पे तो वो भी आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, या आपके कोई और सजेशन है तो वो भी आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। और जिन भी दोस्तों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है फ्रेंड्स प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको ऐसे इंपॉर्टेंट वीडियोस मिलते रहें, ठीक है फ्रेंड्स। तो मिलते हैं अगले ऐसे वीडियो में, जब तक के लिए जय श्री महाकाल।